Good evening students. जैसा कि हम सभी जानते हैं, नीट का जो एग्ज़ाम है वो ख़त्म हो चुका है। तो उस उस एग्ज़ाम में अपीयर होने के बाद आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि आप bsc nursing एग्ज़ाम्स के लिए अपीयर हो रहे हैं या नहीं। तो इस वीडियो में हम सिलेबस और इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स चैप्टर वाइज हम कवर करेंगे। हमारा जो प्रिपरेशन है वो दो चीज़ों पे डिपेंड करेगा, पेपर या तो इजी आए या तो हार्ड आए, हम दोनों के लिए रेडी रहेंगे। 2024 का जो एग्रीकल्चर का एग्ज़ाम है उसमें क्वेश्चन पेपर टफ था, तो ज़्यादा उम्मीद ये है कि bsc nursing एग्ज़ाम का भी जो क्वेश्चन पेपर होगा वो टफ होगा। 50% चांसेस है कि पेपर हार्ड आएगा। अगर पेपर हार्ड आता है तो वो हमारे लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि जब पेपर हार्ड आता है तो पेपर को सॉल्व वही लोग कर पाते हैं जो असल मायने में bsc nursing एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होते हैं। 2023 का जो पेपर था bsc nursing का, वो बेसिकली नाइन्थ और टेंथ पोर्शन से ज़्यादा पूछा गया था। आ, तो उससे पेपर जो है वो इजी उसे हम कह सकते हैं। 40% जो है क्वेश्चंस वो नाइन टेंथ से पूछे गए थे। 40% क्वेश्चन बहुत मायने रखता है। तो पेपर काफ़ी ईजी हो गया था, कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ हो गया था। बच्चे एक दो मार्क्स के लिए बच्चे कम्पीट कर रहे थे, जो कि काफ़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा टफ सिचुएशन था। अगर इजी क्वेश्चन आता है तो वो नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ को कंसिडर करता है, और अगर, अगर पेपर हार्ड आता है तो फिर वो इलेवन ट्वेल्थ को बेसिकली कंसिडर करता है। अगर पेपर इजी आता है तो हम 150 में 100 प्लस मार्क्स हमें लाना ही होगा, नहीं तो हमारा कोई सिलेक्शन का कोई दूसरा जो आ, दूसरा जो क्राइटेरिया वो बचता ही नहीं। 100 प्लस हमें मार्क्स लाना ही पड़ता है सिलेक्शन फॉर श्योर करने के लिए। और जब हार्ड पेपर आता है तो 50 से 100 के बीच में अगर आपके मार्क्स आते हैं तो भी चांसेस है, तो भी चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और फिर कैटेगरी भी मैटर कर जाता है। अगर आप 100 प्लस ले आते हो, हार्ड पेपर है और, तो फिर तो सीट आपकी पक्की समझी। आपको एग्रीकल्चर 2024 में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको आपको एक बार ज़रूर देख लेना चाहिए, क्योंकि जो एग्ज़ाम है वो झारखंड कंबाइन ही कंडक्ट करवाती है। एग्रीकल्चर 2024 का जो एग्ज़ाम है 28 अप्रैल को हुआ था, जिसमें पेपर जो काफ़ी हार्ड आया था। तो हम ऐसा कंसिडर कर सकते हैं कि bsc nursing एग्ज़ाम का भी पेपर हार्ड आएगा। चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है मैं आपको डिस्कस कर रही हूँ फर्दर इस वीडियो में आगे, तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा। तो आज मेनली हम इस वीडियो में इलेवेंथ के चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट चैप्टर है the living world. The living world में table 1.1 classification, scientific name और व्हाट इज़ लिविंग, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़ना ही होगा। बाकी सब भी आपको पढ़ना है, पर इस पर आपको फोकस थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हम एग्जाम्पल्स Disease caused by fungi and protozoa and virus, ये हम बिल्कुल ही पढ़ेंगे, बाकी सब भी पढ़ेंगे। और एग्जाम्पल्स का कहने का मतलब है क्वेश्चन में आपको एग्जाम्पल दे दिया जाएगा और आपको पूछा जाएगा कि ये कौन से किंगडम का एग्जाम्पल है। इसी तरह से फर्दर हम प्लांट किंगडम में बढ़ेंगे। प्लांट किंगडम में आपको एग्जाम्पल्स, टेबल 3.1, लाइफ साइकिल और इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस। इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस आपको, अ, पढ़ना है अलगी और, अम, ब्रायोफाइट्स का मेनली, तो आपको वो सब पढ़ना ही होगा। एग्जाम्पल्स को बहुत अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि आपको बहुत सारे उसमें दे दिए जाएंगे, अ, ऑप्शंस और आपको पूछा जाएगा कौन से किंगडम को बिलोंग करता है पर्टिकुलर, अ, प्लांट स्पीशीज। एनिमल किंगडम में एग्जाम्पल्स वही, फिर स्पेशल फीचर्स और टेबल 4.1 एंड 4.2। मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट इस एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मतलब इसको तो आप डेली पढ़िए अगर आपको ये एग्ज़ाम निकालना है तो। इसमें आपको एग्जाम्पल्स, फैमिली के एग्जाम्पल्स, इससे टफ क्वेश्चन आते हैं, ऐसा आप समझ सकते हैं कि इससे टफ क्वेश्चन आते हैं, आपको पढ़ना होगा ये chapter. Anatomy of flowering plant आप पूरा चैप्टर पढ़ लीजिए 2-3 बार, फिर उसी तरह से स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स को भी आप पढ़िए अच्छे से। यूनिट 3 के जो chapters है, the unit of life cycle, biomolecules और cell cycle and cell division, इससे क्वेश्चंस तो आते वैसे नहीं है, पर हाँ सेल साइकिल और सेल डिवीजन से अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, वो सबसे भी आ सकते हैं अगर किस्मत ख़राब हो तो, तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट, इसको भी पढ़ लीजिएगा। मिनरल न्यूट्रिशन, मिनरल न्यूट्रिशन जो नेक्स्ट चैप्टर है उसके एग्जाम्पल्स, रोल और N two cycle, enzymes, role basically, अ, वही न्यूट्रिएंट्स के रोल आपको पढ़ने पड़ेंगे। फोटोसिंथेसिस होल चैप्टर आप पढ़ेंगे। रेस्पिरेशन इन प्लांट्स को पाथवे और साइकिल्स को पढ़ेंगे। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी इस एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको हार्मोन्स पढ़ने पड़ेंगे। आप इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है फोटोपीरियोडिज्म। साइंटिस्ट जो कैसे डिस्कवर हुआ हार्मोन्स का वो भी पढ़ लीजिएगा। और ह्यूमन फिजियोलॉजी में आपको सारे chapters को गो थ्रू होना है, एक बार आपको अच्छे से रीडिंग थोरोली कर लेना चाहिए। बाकी अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात है तो मैं जल्दी इस पर भी वीडियो अपलोड करूँगी। Thank you and stay tune for more information.